लोन मोरिटोरियम के मामले में सुप्रिम कोट ने लोगों को अंतरिम राहत दी है सुप्रिम कोट ने कहा कि अगर अगस तक कोई बैंक लोन एकाउंट NPA गोशित नहीं है तो उसे अगले दो महिने तक भी NPA गोशित ना किया जाए राज़ाने दिल्ली में पप और बार नौ सितमबर तक खुलेंगे दिल्ले के ओफ राजपाल अनील बैजल ने पप और बार को फिर से खोलने के लिए दिल्ली सरकार के प्रस्ताओं को मंजूरी दे दी है सबी पब और बार संचालकों को केम सरकार ज्वारा एसोपी का पालंग करना होगा फिल्म अबिनेता शुशान सिंग राजपुत केस को लेकर लागतार बयानबाजी हो रही है अब नेटरी कंगना नौत असमामली में काफी मुखर है अब कंगना och शुषेना निता संचरावत के वी जवानी जंग तेज हो गई है मुंबई पुलिस को लेकर दिये बयान के बाद शुषेना निता संचरावत ने कहा कि अगर उन्हें मुंबई में डर लगता है तो वापस नहीं आना चाहिए जिस पर अब कंगना की ओर से जबाब आया है कंगना नौत की ओर से ट्विच कर लिखा गया कि शुषेना निता संजरावत ने मुझे खुले आम धमकी दी है और कहा कि मैं मुंबई वापस ना आओ पहले मुंबई की सडकों में आजादी के नारे लगे और अब खुले आम धमकी मिल रही है ये मुंबई पुलिस पाकिस्तान अधिकत कश्मीर की तरह क्यों लग रहा है सुषान सिंग राजबुत केस में सीबियाई की जाँच का आज पंदरवा दिन है सीबियाई के साथ ईटी और नार्कोटिक्स कंट्रोल व्यूरो की जाँच भी तेज रव्तार से चल रही है आज सुबह एंसेबी ने रिया चक्रवर्ती के घर पर चाप मारा सेमल मिरंडा के घर पर भी एंसेबी की टीम का सर्च ऑपरेशन चल रहा है और नसेबी ने सेमल मिरंडा को अपने घर से ले गई ड्रक्स कंट्रोल मामले में रिया और उनकी फैमली एंसेबी के निशाने पर लागतार बनी है अब तक दो ड्रक पैडलर को गरफतार किया है जबकि एक फिरासक में है NCP की टीम ने रिया के घर पर सुबाची बचकर 40 मिनट पर चाप अमारी की NCP रिया के घर पर ड्रग से जुड़े सभी कनेक्शन और दस्तावेश खंगाल भी है शौबिक रिया की ड्रग चैट सामने आने के बाद रड का आक्शन लिया गया रिट के बाद NCP की टीम शोविप को हिरासत में ले सकती है चीन के रक्षा मंत्री वे फैंग ने भारतिय समकक्ष राजनाथ सिंग से आज मिलने की इक्षा जताई है पैग और राजनाथ सिंग फलाल मौस्को में चल रहे संगाई सहयोग संगटन की बाठक में मौजूद है इससे पहले गुरबार को राजनाथ सिंग की मुलाकात रूसी रक्षा मंत्री जनरल सरगई शोइंग के साथ हुई राजनाथ सिंग ने ट्विट करके बताया कि रूसी संगश के साथ उनके मुलाकात शानगार रही जेई मेन की परिक्षा का चौता दिन है बताते चले की 6 सितंबर तक जेई मेन की परिक्षा चलेगी भारत में कोर्णा वायरस के नए मामलों में अब रोजाना ही नए रिकॉर्ड बन रहे हैं देश में पिछले 24 गंटे में 43,341 नए मामले सामने आए वहीं 1,096 लोगों की जान गई है देश में अब तक कोरोना का जो आकड़ा है वो लाकतार बढ़ता जा रहा है कुल संक्या 40,000,000 की का करीब पहुँच चुक गई है देश में अब कुल कोरोना संक्रिमितों की संक्या 49,36,000 हो गई है इनमें से 68,471 लोगों की मौत हो चुकी है यूपी में कोरोना मरीजों की संक्या में इजाफा हुआ है 24 गंटे में 5,776 नए मरीज सामने आए है और जिसके साथ ही कोरोना मरीजों की संक्या 24,101 हो गई है वहीं कोरोना से अब तक 3,690 मरीजों की मौत हुई है और कोरोना के 57,592 की इस आक्टिब बताए जा रहे है उत्राकंड में गुरुबार को कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत भी हुई है और 508 मरीज ठीक हुए है अब तक राज में कुल संक्रमित मामले 6,871 है कुल ठीक हुए मरीजों की संक्या 14,945 है देरादुन जिले में 272 कोरोना मरीज मिले है बताप्रदेश में राजसबा की एकमात सीट पर होने वाले उप्चनाओं के लिए बीज़पी उमिद्वार के तौर पर सेयद जफर इसलाम और गुवन नारायन शुकल के नामंकन पत्रिद्दा की लिए है बीज़पी के इस दोनों नेताओं के नामंकन पत्र जांच में सही पाए गए है जबकि निर्दल्य पत्याश्री महेश कुमार का नामंकन निरस्त कर दिया गया आज नामंकन वापिस की तारीक है ऐसे में देखना होगा कि जफर इसलाम और गुवन नारायन शुकला में से कौन अपना नाम वापिस लेता है बताते चले कि समझवादी पाटिक के राजशबा सदस्य अमरसुन के निधन से सीट खाली हुआ है पवित्र तिर्थ स्थल हेमकुंट साहिब के कपाट आज श्रधालों के लिए खोल दिये जाएंगे हेमकुंट साहिब की यात्रा लगभक एक महिने और पांस दिनों तक चलेगी जिलाधिकारी ने कहा कि कोरोना महमारी के कारण इस बार हेंपुन साहिट की यात्रा पर आने वाले प्रतिक फ्रधालु को 72 गंटे पाले कोविट का PCR टेस्ट करना आने वारे होगा आज सुबई 11 बजे सचेवाले में कैमनेट बैठर का आयुजित होगी बढ़ते कोर्णा संक्रमन की वज़ा से पशली दो बैठर को स्थगित किया जा चुका है वदानसवा की मानसुन सत्व से पहले कई फैसले भी हो सकते हैं विजबी विदायक महिशनेगी मामले में आज सुनवाई होनी है महिला ने अपने गिरफतारी पर रोक लगाने की मांग की है विदायकी पत्नी ने महिला पर ब्लाक मेलिंग का आरूप लगा है चिकत्सक, संग और स्वास सचीव के बीच बार्चित जो है वो बिफल रही है इसे के साथ आपको पता दे कि बार्चित के बाद नहीं अभी तक कोई परिणाम निकला है डॉक्टर अपनी मांगो को लेकर आंटोलन कर रहे हैं कैबनेट के निरने तक डॉक्टर काली पती बान कर काम करेंगे कोर्णा मामारी की बीच खरीब साड़े पांच माँ बाद अनलॉक चार में ग्रिह मंत्राले ने देश में 7 सतंबर से मेट्रो के संचालन की अनुमती दी है इसके बाद लखनव और नॉयटा में मेट्रो को चलाने की तयारियां शुरू कर दी गई है मेट्रो की फंक्शनिंग और मानकों के परिक्षन के लिए लखनव में आज से मेट्रो पट्रियां पर डॉरने लगेंगी वही नॉयटा में ट्रायल शुरू हो चुका है थर्मल स्कैनिंग और आरोग्य सेटू एप की जाज के बाद ही मुसाफिरों को सफर की अनुमती मिलेगी कोर्णा संक्रमन रोखनी के लिए यूपी के ग्यारत जिलों में आज से सीरो सर्वे शुरू होगा रेंटम तरीके से हर्जले के 45 जगों से 32 लोगों के लिए सैंपल लिया जाएंगे 18 से 69 साल तक के लोगों की सेहमती के बाद भी जाज की जाएगी अयुद्या में प्राइबिट बस कंडुक्टर पर गैंगरिप का आरूप लगा है पिड़िता लुध्याना जाने के लिए अकेले निकली थी मामले में पुलिस ने दो लोगों को गिरफतार कर लिया है बेशबर में गोर्णा संक्रमन के मामले लागतार तेजी से बढ़ रहे हैं ब्याचों की चात्र श्यव कुमार्ट वेदी चह महीने से गायब है लाबाद हाई कोट ने इस मामले में सुनवाई करते वे वारनसी की पुलिस को 22 सेतंबर तक का अल्टिमेटम दिया है बल्या में पुलिस के कैर के खलाब धरना दे रहे लोगों पर जब पुलिस ने बल आजमाया तो इनका गुस्सा चरम पर आ गया बदोई के बावबली वदायक विजय मिश्व पर योगी सरकार का सकंजा अलागतार कस्ता चारा है विजय मिश्व को मद्रदेश गिरफतार कर जेल भेजने के बार सरकार ने अब प्रियागराज थे तो उसके संपतियों की पड़ताल शुरू कर दी है विजय मिर्श्व और उसके परिवार की कई संपतिया प्रियागराज में हैं इन प्रॉपर्टीज के बारे में पुलिस और राजस्व विभाग की टीम छानबेन करने में जुट गई है मुलंच्वेर में महिला का हाई वोल्टिज ड्रामा सामने आया है ज़ा एक महिला के घर काम चल रहा था इसरो दोरां पेंटर गाएप हो गया जिसके बाद महिला को पेंटर चुराहे पर घूमता नजर आया जिसके बाद महिला पेंटर को खीच कर चौकी ले गई राइबरेली के जल्माओं इलाके के खंडेश्वर मंदिर के पास लकडबग्गा दिखने से इलाके में दर्शत का मोहन है स्थाने लोगों की सूचना पर वन्विभाग की टीम काफी देड़ बात पहुची लोगों की मानेई तो वन्विभाग की टीम के पास जंगली चानवरों को पकड़ने के लिए कोई अंतिसाम नहीं है लकडबग्गा दिखने से स्थानी लोगों में दर्शत का मोहन है बरेली के नवाब गंज लाके में पुलिस और बनमाशों की बीच हुई मुटबेड में पुलिस को काम्याबी मिली है पुलिस के मुटबेड में शातर बनमाश बहित को गिरफतार कर लिया है पुलिस के मुटमेड में बदमाश बहित के पैर में गोली लगी वहीं उसका साथ ही मौका पाकर फरार हो गया बताया जा रहा है कि बदमाश बहित पर पिलिपीड के साथ बरेली में एक दंचन से अधिक मामने दर्श है पुलिस ने बदमाश बहित पर पंद्रह हजार का इनाम रखा था लगनोव पुलिस कमिशनेट में मुबाइल लूट का सिलसिला चारी है लखनों के पोर्श अलाके विवतुखंड ठाने से महर सो मीटर दूरी पर बाइक सवार ने नेवी ओफिसर से मुबाइल लूट लिया नेवी ओफिसर जिप्टी सीम दिनेश शर्मा के रिष्तिदार बताया जा रहे हैं के लाके में और भी मुबाइल लूट की घटनाए हो चुकी है खानगुर के बड़ा चराहक लाके में जेट स्क्वाइर मौल में आग लगने से मौल में हरकम मच गया मौल के कर्मचारियों ने धुआ उटता देकर पुलिस और दमकल को सोचना दी आग की सोचना मिलने पर मौके पर कोतवाली पुलिस और दमकल कर्मी मौजूद है फिलाल दमकल कर्मियों ने आग पर काबू पालिया है राइबर रिली में अपहरन के बाद चिचेरे भाई बैहन के हत्या की गई दोनों का शव गाउं से एक किलोमेटर दूर जंगल में मिला है बताते चले कि आठ साल की रूबी और 11 साल की दीपक का अपहरन हुआ था मदोई में विदायक विजय मिश्र के बेटे विश्नो मिश्र के खिलाफ NBW जारी किया गया है विदायक विजय मिश्र के बेटे विश्नो मिश्र के खिलाफ मकान और कमपनी कबजा करने समेथ कई आरोप लगे है विदायक को विजय मिश्र चित्रकुट जेल में बंध है उनका बेटा और पतनी अभी फरार चल रहे है बरेली के फतेगंस पश्मे लाके में गाय तसकुरों का वीजो वारल हो रहा है वारल वीजो में देखा जा सकता है कि किस तरह से युवक ने गाय को कार में धक्का देकर अंदर कर दिया गाय चोरी की ये करतूट से सिटीविव में क्यात हो गई है आजमगड के मुबारकपूर ताना इलाके में देवली के जंगल में बनमाशो और पुलिस के मुणभेड हो गई पुलिस या कारवाई के दोरान गौत अशकर दिलशाद के फैर में गोली लगी है बताया जा रहा है कि गौत अशकर दिलशाद गौक्षी के तयारी कर रहा था दिलशाद आजमगड के अलावा अकबरपूर अंबेटकर नगर में भी वांटिट था पुलिस ने दिलशाद पर 25,000 का इनाम रखा था पुलिस ने मौके से तमंचा और काट्वूस परामत किया है लखिमपूर कीरी में लावारिश शब को मोर्चरी में रखने आये लोगों ने मानपता की हद पार कर दे बताया जा रहा है कि 5 दिन पहले महिला शब लावारिश पाई गई थी जिसे आज मौर्चरी में रखा गया वीजियो में साफ देखा जा सकता है कि जिस प्रारीके से चादर ने रखकर महिला के शब को लेचाया जा रहा है वो शर्मनाग है जासी के रक्सा अलाके में एक युवक ने महिला और उसके बच्चे पर तलवार से जानलेवा हमला कर दिया हमले में महिला का हाथ कटा और बच्चे की गर्दन पर भी चोटाई है हमले में महिला का हाथ कटकर अलग हो गया गाल अवस्ता में महिला और उसके बच्चे को पुलिस ने जिला स्पताल में भड़ती कराया है कौशामबी के पुरा मुफते लाके में किशोरी की गला दबा कर हत्या कर दी गई आठ घंटे बाद चाडियों में किशोरी का शौ मिला है मामले में पुलिस ने हत्या के आरोपी को मुट्बेड के दोरान घाल हो गया संभल के गुणओर कोत्वाली लाके में घर के बाहर बैठे युवक को वाइक सवार बनमाशों ने गोली मार दी घटना को अंचाम देकर आरोपी बनमाश मौके से पराफ हो गये गोली लगने से युवक की हालत गंबीर बताई चारी है घायल युवक को हायर सेंटर रफल कर दिया गया मौके पर पहुंची पुलिस मामली की चार्च में जुटिक दिया रामरगर हलदवानी आईवे पर कार सवार ने तीन युवकों को टकर मार दी टकर से युवक की मौके पर ही मौत हो गई वहीं दोग की हालत गंबीर बताई चारी है टकर मार कर कार सवार मौके से फरार हो गया पुलिस कार सवार की तलाश कर रही है ड्राइबर रिली की जल्माउधाना इलाके में अपने बेचे के साथ बाजार से घर लोट रहे शक्स पर धारदार हतियार से जानलेवा हमला कर दिया गया और उसे मौत की घाट उतार दिया गया जबकि इम्रतक का बेटा वहां से जान पचा कर भाग निकला आरोपे की गाउं की ही कुछ लोगों ने पुरानी रंजिश में वार्दात को अंजाम दिया है फिलहाल परीजनों की श्रकात पर पुलिस आरोपियों की तलाश में जोटे खुई है पुलिस ने आगरा की कम्रानगर अलाके में बैवारी ललित कांटपाल से लूट के बाद हत्या की वार्दात का खुलासा कर दिया है और वार्दात को अंजाम देने वाले चार आरोपियों को गिरफतार कर लिया है साथी पुलिस ने पकड़े गए आरोपियों के पास से लूट के 26 लाक रुपए बरामत किये है साथी पुलिस ने घटना में इस्तमाल अव्याद हत्यार और गाड़ी भी अपनी कबचे में ले लिया है नगनों के आश्यानत आने इलाके में ये वक ने आग लगा कर आत्महत्या कर ली पुलिस को मौके से सुसाइड नोट मिला है सुसाइड नोट के मताबिक परिवार और सिसुराल वालों को जिम्मिदार ठहराय गया है पत्नी की मौत के बाद से परिवार बेदखल कर दिया गया था प्रागराज के कोविड अल्ट्री असारन हॉस्पिटल का एक संसनी खेच वीडियो बारल हो रहा है वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कोरोना मरीजों के परिजनों से पैसे वसूले जा रहे है मरीज तक सामान पहुँचाने के लिए मेडिकल स्टाफ पैसे ले रहे है मेरीकल स्टाफ का एक कर्मी मरीज तरक जूस पहुचाने के नाम पर 500 रुपए की वसूली कर रहा है